दोस्तों अगर आप होई एक म्यूजिक लवर्ड या फिर थेटर में जाकि मुवी देखना पसंद करते हो स्पेशाली हॉडर मुवी तो ये वीडियो होने वाला है आपके लिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग क्योंकि ये छोटा सा डिवाइस का स्टेप बाई स्टेप सेटिंग में बताने बाला हूँ दोस्तों इस डिवाइस को सेट आप करने के लिए फर्स्ट जो है आप सभी जानते हो यहाँ पे हमें पावर देना है है HDMI आउट में हम लोग इसे कर देते हैं इंसर्ट एंट थर्ड स्टेप है आप जो डिवाइस के साथ इस डिवाइस को चलाने वाले हो जैसे मैं यूज कर रहा हूँ Amazon का Fire TV Stick तो इसके साथ आप connect कर सकते हो आप कोई भी सेट टॉप बॉक्स को भी इसके साथ connect कर सकते हो या फिर कोई भी जो DVD प्लेयर का connection है उसे इसके साथ attach कर सकते हो आप देख सकते हो यहाँ पे जो HDMI in का पोर्ट है इनके port के साथ मैंने Amazon Fire Stick TV attach किया है and attach करने के बाद क्योंकि मेरा 5.1 subwoofer है जो music system है उसका बहुत ही पुराना type का है इसका analog device है तो मैं इसके साथ jumper का use करूँगा अगर यहाँ पे आपको RCA cable होता है तो आप अलग-अलग से 6 separate RCA cable यहाँ पे यह सारे port में attach कर सकते हो तो मुझे एक jumper का help लेना पड़ेगा जैसे first channel जो है यहाँ पे आप लोगों को notification के लिए लिखा हुआ रहेगा जैसे SWN Center यह center वाला speaker के लिए है जो मेरा यह port है यह orange color का मैं इसके साथ attach कर देता हूँ and the second jumper मुझे लगाना है second वाले जो दो port है उसके साथ लगाने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा SR SL तो यह है आपका back side जो rear side में speaker है उसके लिए तो वहाँ पे भी मैं attach कर देता हूँ यह AUX cable and finally आ जाता है हम लोगों का जो front speaker है उसका jumper मैं यहाँ पे set कर देता हूँ set करने के बाद इसको front speaker को attach कर देता हूँ now our device is ready make sure आप यहाँ पे जो two channel है वहाँ पे मत रखिये नहीं तो only two speaker काम करेगा हमें रखना है pass में pass में रखने से 5.1 जो channel का output है वो properly work करेगा and आप यहाँ से volume भी control कर सकते हो मैंने इसके उपर detail में एक video बनाया है आपको आई बटन में वीडियो के end में दिख जाएगा आप वहाँ से इसका review भी देख सकते हो and total setup हम लोग का complete हो गया है यह one time setup है आप बस एक बर setup कर लो बार बार आपको करने का ज़रूरत नहीं है make sure आपका टीवी का जो output है वो dolby digital होना चाहिए then only 5ो speaker एक साथ काम करेगा आएए चले इससे testing कर लेते हैं and you talk so guys 5.1 channel का जो setup है वो complete हो गया है आप ऐसे ही setup कर सकते हो अगर कुछ problem हो रहा है आप comment box पर हम लोग को लिख सकते हो and make sure जब भी आप 5.1 channel speaker setup करो तो दो जो speaker होगा वो front का TV के एकदम side में होगा middle वाला speaker मिडल में रहेगा and जो rare speaker है वो आपके room के पीछे के corner पे लगा हुआ रहेगा तब ही आपको 5.1 channel का जो theater वाला effect है वो आपको मिल जागा मैं खुदी डर गया था anyways अगर वीडियो अच्छा लगे make sure you subscribe to our channel hit the bell icon and यह device buy करने का link मैं description में दे दूँगा आप वहाँ से directly buy कर सकते हो so guys stay tuned and thank you so much for watching our channel ते एसलिए तेभ भीडियो आपको